पंजाब देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ जी ओतियारिया वोली टिम के शिरुवाद करेंगे इस वक्त की बड़ी कबर के साथ चंदिगर से बड़ी कबर सामने आ रही है जहाँ पर पंजाब के सियम नहीं जा सकेंगे पैरिस के इंद्र सरकार से नहीं मिली है के उलम्पिक दल में पंजाब के 19 खिलाडी सुरक्षा कारणों के चलते नहीं मिली मंजूरी सुत्रों के वाले से ये खबर सामने आ रही है तो ये बड़ी चांकारी आपको दे रहे हैं चंदिकर से जहां पर मुख्यमंतरी भगवंत मान को पैरिस जाने की अनुमती नहीं मिल है लेकिन खबर ये है कि उन्हें मंजूरी नहीं मिली है पैरिस जाने की और पंजाब के क्रिशी मंतरी गुर्मेद सिंग खूडिया ने मांसा जिले के नर्मे की फसल का जायजा लिया इस अवसर पर क्रिशी मंतरी ने कहा कि मालवा पट्टी में सफेद मख्य और गुलाबी सुन्डी पर काबू पालिया गया है जिन दुकानदारों ने घटिया कितना शक बेची थी उनके खिलाफ कारवाई भी की गई है चाहे पिछली बरीवी सीगा चाहे चिट्टे मच्छर दासी जान जिकते सुन्डी दा आउंदा सीगा के गलाबी सुन्डी या किते तो उसमेले भी केवनेट मंतरी साड़े किरती पड़ी सरदार गुनमी सीजी खुटिगा साथ साड़े सुरदूर्गाड हरके चाहे सी मान मसाजले देवेच ते जिडे कसान नर्मा भी जाननों उत्शाब भी मिलता नाड खेती वड़ी देकार गाना जुटाइटां कीते तिंगा ने किसान जागरत कीता जावे जिड़ी जिड़ी सप्रेय कारनी आगी ते नाड ही ये नानो क्या के पिंड़ा देवेचे सप्था जाके मने अद्धी करके गुर्दवरा साहब भाइट के कसाना देगा खास करके नर्मे अलाए देगा मुश्क्रा सुनेगा जाना देखो साथी सरकार दा साथी कुडिया साथी मंतरी दा एक पॉस्टिव बेजन है कि उन्हान आप सानु आज़ी कारनी तोड़ी लाके जा र तो साथी मतरदा अदेश है अदेश है यह सारी किसान दो बेंती कर देया के जिते सरकार जो पॉस्टिव कम कर रही है मंतरी कम कर रहे हैं जो अदर लाहा लेना चाहिए सानु भी नर्मे दी फसल पंजाब विच मिलना बहुत जादा होया कर दी से होड़ी होड़ी गलाबी अटाइक आउन लागिया जिम्यदार भी उनुक्टाउन लागिया जिन्नीग साड़े को डिफसला है एक लाख हैक्रीर दे लेड़े है तो सारे मैकमें दी सरकार दी जिम्यदार परामां दी सारे राल्मेंट केस उनुन बचाउन दी कोशिश है पहला ही जेकते चिती मक्ही भी जड़ी और लागी उदे नड़ होई है तो उनों बचाओन भी खातर जड़ीया दुवाइने शेटकरिया साड़ा खेती बड़ी मैकमा उदे इंस्पेक्टर, एडियो, अफसर, मलाजम, करमचारी, इदकारी सारे पिन्दाच जिमीदार पर आ वन्ना रापता रख रहे हैं मन्जिर लाल्टेन समुख कारसिवा दिल्ली संचालित कर रही है जिसको लेकर के केशिगर साहिब के प्रमुख ग्रंथी भाई जोगिंदर सिंग ने लाल्टेन की रमता के रिप्रार्थना की सिंग साहिब जी दे स्थान दे उते जो कारसिवा चल रही है बाबा बचर सिंग की दिल्ली वालियां वालों जो संग्तान दे अउन वास्ते रहन वास्ते यातरीन वास बनाया जा रहा है ते जिदे टोटल कमरे पंजा कमरे बनने हाना ते संग्तान दे विच बहुत बड़ा राम वास्ते बहुत जगा मिलनी है इस कारके आप सारियां संग्तानों बेंति किती जंदी है विस सब संग्तान दे सबस्तान दे सेवा करके अपने जनमनों सफल करो वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते तंतन बाबा गुर्दित्ता जी जिना दे बहुती मेरे साथ का अज जरी सराह दा पंजमे दा मंजल दे जरा लेंटर पह रहे हैं कि बबा बच्चन सिंग जी का सेवा वाले उना दे बलों हे जरी सेवा कराई जा रही है जिदे विच्च बबा कल्दीब सिंग का सेवा ले जरी उसका इसे सेवा कर रहे हैं बबा बच्चन सिंग जी आप भी और फिरोजपुर में गुंडागर्दी की घटनाय रुखने का नाम नहीं ले रही हैं। ताजा मामला फिरोजपुर के गाउं लुम्भुरी वाला मरलिया के सामने आया है जहां पर आपको बता दे कि बच्चों के विवाद को लेकर के दो पक्ष भिड़ गए। सरयाम एट पथर चलाये गए और दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर गुंडागर्दी कारोप लगाया है। साथ ही आपको ये भी बता दे कि दोनों तरफ से 5-6 लोग घायल बताये जा रहे हैं और एट पथर चलने का वीडियो भी सामने आया है। इसी मामले को लेकर पुलिस में पीडित राजू के बयान पर सदर थाने में 11 लोगों के खिलाफ मामला भी दर्श किया है। साथ है एक दुझञे लड़ेने इस हाड़े बारू बंदे नहीं अग्यें नहीं लड़ाई साड़ना किती थी 25 बंदे ले आगे नहीं लड़ाई किती इस हाड़े दे पची दा पर चाए भया जी आपे नहीं बहाँ तोड़के सब जीत कर दी इना दाहल करा यह जे हाड़ और अलम्पिक के इतियास में बावन साल बाद भारती ओगी टीम ने उस्टेलिया को हरा दिया इस जीत में टीम के कप्तान हर्मन प्रीट सिंग के दो एहम गोल थी जिसको लेकर के सीम भगवन सिंग मान ने पूरी टीम को बढ़ाई दी है और क्वार्टर फाइनल के लिए तो मुख्यमंतरी पंजाब के भगवन सिंग मान ने ये ट्वीट किया है और होकी टीम का उत्सा बढ़ाने के लिए ये ट्वीट किया है दर असल वावन साल पहली बार जो है भारती टीम ने अस्ट्रेलिया की टीम को हराया है और इसमें हर्मन प्रीद का काफी एहम रोल रहा उनके दो गोल से भी ये संभव हो पाया और इसे को लेकर कि मुख्यमंतरी भगवन सिंग मान ने जो है बकाइदा सोचल मीडिया प्लेटफॉम एक्स पर ये पोस्ट किया है और इस और यहां पर रुखेंगे एक छोड़ा से ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होंगे मिक्स विफ वाटर, स्प्राइट बाटर, फ्राइट गाना, डाउनलोड हुआ? नहीं, पर तब तब मैं इडली बनाती हुआ हमने बनाया, किसी? और फिर के बादिवाद फिर से स्वागत है आप तबी का, चलिए ख़बरों मा आगे बढ़ते हैं शिरोमणी अकाली दल से निकाले जाने के बाद से सुख़देव सिंग धिन्सा ने कहा कि जल्द ही पार्टी प्रदान के पत पर चुनाओ करवाने जा रही है और इसके लिए उनके पास परियाप्त डेलिगेट्स हैं सुख़देव सिंग धिन्सा ने कहा कि देरमामली में सुख़बीर समर्थक घबराय हुए हैं जिसके वजह से नेताओं को पार्टी से निकाला जा रहा है रेट्सा ने सुख़बीर बादल समर्थक अकाली नेताओं द्वारा लगाए गए उप्रेशन डागपुर को भी नका रहा है ना उनके से नोटिस देता है कि क्या सिजूशन के ना है पहला उनों लोटिस देओ जवाब आए उस दो बाद वो बटकी कमेड़ी नो लिगे के आँ पैसरा की ने कमेड़ी वो पर पर दान लो कहनी है किया पैसरा है तेरे दो जुट्र सुखी करता तेरे पर दान लो करता है और अम्रेश सर में इटियो बिजली और लोग निर्मान मंतरी अहर बजन सिंग ने तैसल अम्रेश सर में सेवा केंडर का उचक ने रिक्षन किया और अधिकारियों के साथ उन्होंने अधिकारियों को निर्देश इस दोरान दिये कि वे समय पर अपनी ड्यूटी पर पस्ते थों और काम करवाने आए लोगों को परिशान ना करें इस अबसर पर ईटियों ने लोगों की समस्याएं भी सुनी और लोगों ने देखा कि टोकन मिलने में दिक्कत हो रही है और इसमें पूरी पारदर्शिता नहीं है उन्होंने कहा कि लोग सुभा सुभा अपना काम करवाने के लिए आते हैं और उनका काम समय पर होना चाहिए ताकि वे अपने अन्य काम को भी कर सके वहीं इस मौके पर डिप्टिक कमिशनर घंशाम थोरी, SDM, मनकवल सिंग चाहिल, तैसिलदार अमरजीत सिंग और अन्य अधिकारी भी मौझूद रहे कमरिसर की ये तस्वीर है, जहाँ पर हर्बिजन सिंग ने ओचक ने रिक्षन किया है तैसिल कारयाले का और यहाँ पर अधिकारियों को सक्त नरदेश दिये हैं कि जो लोग लाइनों में लगे रहते हैं उन्हें के नाम का टोकन देते हुए, उनके काम को जल से जल निप्टाए जाए, किसी भी तरकी का कोई ना नुकुर ना किया जाए ताकि लोगों को परिशानी न हो सके और फिरोजपूर में बने ऐतिहासिक गुरुद्वारा जामनी साहिब में एक सिलेंडर में भयानक आग लग गई जिसके बाद से आग की तीज लप्टों में साथ लोग बुरी तरह से जुलस गई इन जोसे साथ लोगों में से पाँच स्कूली चात्र हैं जो स्कूल से गुरुद्वारा साहिब में सेवा करने के लिए पहुँचे थे और उनके साथ दो गुरुद्वारा साहिब के सेवदार है घायलों को अस्पताल में भरती करवाया गया है आपको बता दे कि जहां सिलेंडर में आग लगी वहाँ पर बड़ी तादाद में सिलेंडर रखे थे गनीमत ये रही कि कोई बड़ा हाथ सा नहीं हुआ इस घटना के बारे में जानकारी मिलने के बाद से पुलिस भी मौके का जाइजा लेने पहुंची तो वही गुरुद्वारा प्रवंधक कमेटी द्वारा भी इस घटना में जाच पर ताल की जा रही है तो फिरोजपुर की ये तस्वीरे हैं जहां पर आग लगने से साथ लोगों के जुलसने की खबर साबने आई है जिसमें दो स्कूली शात्र भी बताये जा रहे हैं जिसमें से पांच स्कूली बच्चे हैं और दो सेवादार हैं गुद्वरा जामनी साहीब में ये सिलेंडर फटा है और यहां पर यहादसा हुआ और उज़र मोहाली में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने दो आरोपियों को गुरसार किया है जिनके पास से नौ एमेम की 90 राउंड फाइरिंग की गई और आईपियस से डॉक्टर संदीब कुमार गर्क ने प्रेस कॉन्फरेंस कर पूरे मामले को लेकर जार कारी दी है तो मुहाली की तस्वीरें सामने आ रही है जहाँ पर पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है पुलिस ने काफी जादा हत्यार यहाँ पर बरामत किये है और इन हत्यारों के साथ दो आरोपियों को भी शिकंजे मकस लिया है जिनकी तस्वीरें आप देख रहे हैं यह दोनों आरोपी है और इनके पास से आपको बता दे कि कई सारे हत्यार भी बरामत हुए है और आप पुलिस की गिरफ्त में यह है और एक तरफ बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिली है तो वहीं दूसरी तरफ बारिश लोगों के लिए आफ़त भी बन गई है मामला अबोहर का है जहां भारी बारिश के चलते तीन मकानों की छट गिर गई जिससे लोगों को काफी नुकसान हुआ है तो अब वहर की यह तस्वीरें देखें जहां पर बारिश से एक तरफ गर्मी से राहत मिली है तो तो उससे तरफ बारिश लोगों के लिए आफ़त बन कर भी आई है देखें कितना नुकसान इस बारिश से हुआ है लगातार हो रही बारिश के चलते यह मकान कचा मकान गिर गया और इससे लोगों का काफी नुकसान बताया जा रहा है तीन मकानों की छथ गिरी है हलाकि जान का नुकसान नहीं हुआ लेकिन ये तस्वीरे उन तबाही की है जब बारिश के चलते तीन मकानों की छथ गिर गई और लोगों का कई नुकसान यहाँ पर हुआ क्योंकि मांसून का सीजन चल रहा और ऐसे में लगातार बारिश हो रही है कि अंजी अंदर बैठे सी जी जी ते बहुत तेज जी एक दम सारी चाहते ड़ी कमरे दिए उपर ले अपर ले कमरे डिगन दे कारण निचे भी सारा तोड़ पाज होगी है समांदा भी निसकान हो गया बस साधी चोट पेड़ते में लगी जी बग मेरे मम्मी कामते गे इसी म कि मांगा के का दे अविश बादे बढ़ा तो निची जावे सी गरी तरह चाहिक दो अपने कर दा आए बारिश बूरी शोई सी के ओधो एक दम तो डेक प्या जी बच्चे बुच्चे सी गें तर मैं ते वी वाबा इद शैड़ चे सी कह मैं जी जी ननो बढ़ डर पह गया आपने शाड़ा कराय जोगे भी आनी पैसी भी कराय देला लंगे आथ लड़ा भी डिग नाड़ा ही है जी अच्छा जी ते बस यह मान गयागी अमारी मुटी तोई सवता दो लग सागे ते जी गाले की होई जी तोटेस जी ए योई जी मकान दिग्गा तो सारा बलबा थले अच्छा जी तोट किया जी तोट गी यह जी तोट किया जी किन्हें करना है कलें ऐसारी शेक मुझा जावे दिगाले अच्छे काम की करतें उसी आजी त्यारी दप्ताई कर दे मामा करन कोई करन कोई अलब शकार पंजब में एक और बदलाव देखने को मिला है आपको बतादे की आई एएस अधिकार्यों का तबाद्ला कर दिया गया है पंजब की कुछ हिस्तों में अधिकार्यों का ये तबाद्ला किया गया है और चंदिगड से ऐख़वर आपको बता रहे हैं जापर कई IAS अधिकारियों का तबादला किया गया और ये वही लिस्ट है जिन में उन अधिकारियों के नाम शामिल है जिन का तबादला किया गया है कई अलग अलग इलाकों से ये तबादला हुआ है ऐसी खबर सामने आ रही है और उसकी लिस्ट भी सामने आ गई है जिसमें आप देख सकते हैं सभी अधिकारियों के नाम है आपके टेवी स्क्रीन पर इस अधिकारियों का नाम शामिल है जिनका पंजाब के अलग अलग हिस्स उसे तबादला कर दिया गया है तो यह वो लिस्ट है उन IAS उधिकारियों की जिनका तबादला किया गया है पंजाब में दरसल बड़ा फेर बदल यह हुआ है पंजाब के प्रशासने कर ब्यूरो में और यहां पर कई सारे आईयस अधिकारी ऐसे हैं जिनका तबादला कर दिया गया है और उन तबादले में जिन लोगों के नाम शामिल है उसकी लिस्ट भी सामने आई है जिसको आपको आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं और यहां पर रोक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए जल्थासिर होंगे सावनें देख्यां सबेर दपढर्या सी कती नौन स्टॉप इनकी दान बाते ताली दासे कती नौन स्टॉप माने फोन पर राशन बनवा लिया आयुशमान कार्ट बनवा लिया, मारा दो मिसाईल बनवा लिया, दादी की पैंचन आ जाती है घर वेटे, मारा हैप्ती कार्ट बनवा दिये घर वेटे नॉन स्टॉप बढ़ी आकाप ले तू भी करन लाग जनो उन सब अभी तो कहते हैं हारा हर्याना, मौन्स्टॉप हर्याना अब ब्रेक की बाद एक बाद पिर से स्वागत है आप सभी का चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं लुध्याना के टिबा रोड से शेत्र के एक परिवार ने आरूप लगाया कि देर रात शराब ठेकेदारों ने एक घर में अकेली महिला से छ्षर्ण चाण करने की कोशिस की CCTV तस्वीरों में साफ स देखा जा सकता है कि किस तरह से हथियारबंद युख बाहर पहुंशते हैं और एक घर में अकेली महिला को हत्यार दिखा कर डराने की कोशिश करते हैं वहीं जब महिला ने अपने बीमार पती को अस्पताल में बुलाया तो उसके पती ने अपने चाचा को फोन करके घर भेज दिया जिसके बाद से उसके चार्चा पर भी हमला करने की कोशिश की गई मौके पर ग्रामेनों कोई कठा होते देख आरोपी मौके से फरार हो गए गल कोशिशनी ओई है आसी करें सी गे एक ओदा में ठेकेले टी गड़ी ओदरो आई है बोभी दे बंदे सी गे ओथे गड़ी खड़ा के गड़ी सादे उते वल देखे ते गली चे भी गेडा मारदे पया सी, गेट वली भी चाक्ति मारदे सी गा ते सादे वल देखी अद्धा गड़ी खड़ाई रख्याए थे ते फिर मैं आपने हस्मेंट नो फोन किता फिर उना ने चाचा जी नो फोन किता फिर मौके ते चाचा जी आए फिर उना गालबाद किती है झालबाद किती है और अधर अमरिट सर जालबधर स्टीएफ को नशावरोधिया भियान के दौरान बड़ी सफलता हाथ लगी है स्टीएफ ने गुप्त सूचना के आधार पर अमरिट सर के रंजीत एवेन्यू इलाके में हॉलिडे हुटल के पास नाकमंदी के दौरान तीन युवकों को गिरिफ्तार किया है और उनके पास से 270 ग्राम हेरोईन एक बाइक बरामत की है इनके पास से मिली स्टीएफ अधिकारियों के बताबियों है पकड़े गए तीनों युवक अब मित्सर के रहने वाले बताए जा रहे है फिलहाला स्टीएफ आरोपियों से जो है मामले को लेकर और भी जानकारी जुटाने में लगी हुई है प्राइफ आरोपियों से जुटाने में लेकर पाराइफ नाज तेन लड़के खड़े याथ ही इर्वेचिन ते फ्रीजदा काम करते हाँ न ते जे तुसी इना दे तलाशी लओगे जना फड़ूगे ते इना दे कुलो समाहनता नू मेल सकता आवा ते जलंदर इना ने इंटिमेशन दित ती जिस सवादर वेचे सीनिर अप्सरां दे हुखवाउं ताबक में लुपे जया गया जलंदर दो तो और कबर पंजाब देख रहे थे आप बुलेटिन और फिलहाल इतना ही नमस्कार झाल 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 झाल